कांग्रेस पार्टी के भी टुकड़े हो रहे हैं और टुकड़े टुकड़े गैंग के सदस्य भी कांग्रेस पार्टी में ही जा रहे हैं, ये स्वाभाविक बात है। हर भारत विरोधी चिड़िया का घोंसला अगर कहीं है तो वो कांग्रेस पार्टी में है। और राहुल गांधी और सोनिया गांधी जी की याददाश्त को तरोताज़ा करने के लिए ये बताना आवश्यक है, अफजल गुरु हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं। जिन्होंने ये नारे लगाए उनके साथ Kanhaiya Kumar खड़े थे। अदालत में अभी भी केस चल रहा है और राहुल गांधी जी Kanhaiya Kumar के समर्थन में खड़े थे। भारत तेरे टुकड़े होंगे, जिन्होंने ये नारा लगाया उसके साथ Kanhaiya Kumar खड़े थे और कांग्रेस पार्टी Kanhaiya Kumar के साथ खड़ी थी। Kanhaiya Kumar के शब्द हैं, हमारी वीर सेना जिस पे हर भारतीय को गर्व है। Kanhaiya Kumar कहते हैं कि ये कश्मीर में जाके हमारी बहनों के साथ, माताओं के साथ दुराचार करती है। आज ये जहरीली सोच कहां आके पनपती है, कहां आके उसको संरक्षण मिलता है? कांग्रेस पार्टी के हेडक्वार्टर में। और ये भी कहना गलत नहीं होगा कि कांग्रेस पार्टी आज एक अड्डा बन गया है जिसको भारत विरोधी गतिविधियां करनी है। It is natural that any person, be it Kanhaiya Kumar or anyone else, if he has an ideology which is anti-India, then the first choice of the person is Congress party. The reason is simple. Today, Congress party, its leadership and ideology is also synonymous to divisive politics, to anti-India politics. And thus, the Congress has welcomed a leader like Kanhaiya Kumar, who is known for supporting people who were chanting slogans of Bharat Tere Tukde Honge.